श्वागते फ्रेंड्स आप सभी का हमारे गोट गया यूट्यूब चनल में तो आज हम बात करनेवाले हैं फ्रेंड्स आपके को प्रेस करेंदे कश्यों कि अउप्षान नहीं को खूँछेन मारी पह़ली वीडियो के अपडेटरिका आप तक आपको इसी application के बारे में बताऊंगा चो Motorola को support करता है उसके लिए friends आपको description में दी गई, link पर click करना है, link करते ही आप उस app को install कर लेंगे यदि आप Motorola मोँआल में application का use करेंगे तो आपको application में कुछ settings करना पड़ेगा पहले एप्लिकेशन को अन करना है अन करने के तरह आपको next को option देख आपको next करना है next के बाद आपको agree करना है इसके बाद friends आपसे सभी permission को अन कर देना है storage, microphone, phone और HD card के लिए सभी को allow कर देना है यह है application आपसे जितनी भी information मांग रहा है आपको सभी को allow कर देना है और simply back आ जाना है सबसे important work of friends आपको यहाँ पर करना है सबसे पहले आपको 3.0 के उपर जाना है 3.0 के उपर जाने के वाद आपको recording option मिलेगा recording के पर क्लिक करने के वाद आपको यहाँ पर simply full कर देना है फुल करने के लाबर यहाँ पर आपको कुछ भी setting को on या off नहीं करना है सिंपली आपको back आ जाना है और इस call करके देख सकते हैं कि यह application बिल्कुल काम कर रही है और यह motor अलग को support करती है आप जैसे कि देख पाएंगे कि call recording का option आ गया है पर यहाँ अभी call recording नहीं होगी क्योंकि मेरा अभी screen recorder चालू है screen recorder चालू होने के कारण यहाँ double system नहीं हो सकता इसलिए अभी off है call end होने के बाद यहाँ file automatically आपकी file में save हो जाएगी यहाँ पर जाकर आप सुन सकते हैं और इसकी speed को कम या ज़्याद करकर भी सुन सकते हैं आप इस call recording को किसी भी platform पर आसानी से share काश रखते हैं और कहीं पर भी shape करके रख शकते हैं यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को like चरोड करें और हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें जिससे कि हमारी पहले वीडियो आप तक से पहले पहुँचे